हेलो जी, नमस्कार। स्वागत है बच्चों आप सभी का Vishwas e-learning platform पर। आज हम बात करेंगे बेटा हमारी जो एमसीक्यू सीरीज है उसके बारे में, जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है उस पर आज हम चर्चा करने वाले हैं। सबसे पहले हम जानेंगे हमारे पेपर के बारे में कि हमारा पेपर है उसके अंदर क्या-क्या है और किस हिसाब से हम उसकी स्टडी कर सकते हैं। जैसे कि आपको पता है जो सेमेस्टर सिस्टम है, सेमेस्टर सिस्टम में जो पेपर दिया हुआ है एनिमल डाइवर्सिटी, पेपर का नाम है हमारे एनिमल डाइवर्सिटी, प्राणी विविधता। इसके बारे में अपन बात करने वाले हैं। हमें पहले पेपर के बारे में समझना है क्या इसका सिस्टम है उसके बारे में, उसके बाद में उसके जो भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है उस पर हम बात करेंगे। देखो, प्राणी विविधता के अंदर विभिन्न प्रकार के जो प्राणी हैं उनके अपन अध्ययन करने वाले हैं और यहाँ पर जो हमारे इस पेपर में दिया है वो विभिन्न प्रकार के फाइलम है उनकी स्टडी है। हर फाइलम का क्या करना है, हमें जनरल करेक्टरिस्टिक देखना है, यानी कौन-कौन से मुख्य लक्षण है उसके बारे में बात करनी है और उसका क्लासिफिकेशन क्या है इसको लेकर हम बात करने वाले हैं। तो पूरा जो हमारा पेपर है उसके अंदर हमारे चार सेक्शन है, section A, section B, section C और सेक्शन डी। पूरा सिलेबस है वो चार सेक्शन में डिवाइड है और एक सेक्शन के अंदर चार यूनिट है। प्रत्येक सेक्शन के अंदर हमें चार यूनिट मिलेंगी, यानी मुख्य रूप से मान के चलिए कि चार से पांच फाइलम की स्टडी हमें एक सेक्शन के अंदर करनी है। तो इस हिसाब से अपन स्टडी करेंगे और हमारा जो सीरीज आएगी एमसीक्यू वो हम सेक्शन के अकॉर्डिंग लेंगे, हर एक एक सेक्शन को कवर करते हुए चलने वाले हैं। तो इसको ध्यान में रखिए कि इस प्रकार से पैटर्न है और इसके हिसाब से हम आगे स्टडी करने वाले हैं। थोड़ा सा एनिमल डाइवर्सिटी उसके बारे में थोड़ा सा आपको बता देता हूं पहले मैं किस प्रकार से हमें इसके बारे में स्टडी करनी है। देखो, जो एनिमल किंगडम है उसको हम दो कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं, एक है नॉन कोर्डेटा और एक है कोर्डेटा।
नॉन कॉर्डेटा वो ग्रुप है जिनके अंदर कॉर्ड नहीं मिलेगी। सामान्यतः अपन जिसको मानते हैं कि रीढ़ की हड्डी या वर्टिब्री कॉलम जिनमें एब्सेंट होता है उनको अपन नॉन कॉर्डेट। वैसे देखें तो तीन मूलभूत कॉर्डेट करेक्टर होते हैं, नोटोकॉर्ड, नर्व कॉर्ड, स्लिट्स, जिसमें मिलते हैं उसको हम कॉर्डेट मानते हैं, जिसमें नहीं मिलते वो नॉन कॉर्डेट होता है। और नॉन कॉर्डेट के अंदर भी कई सारे फाइलम है जिसके बारे में अपन चर्चा करने वाले हैं, जैसे प्रोटोजोआ, पोरीफेरा, सिलेंट्रेटा या निडेरिया भी इसको बोला जाता है, प्लेटीहेलमिन्थीज, एस्केलमिन्थीज या निमेटहेलमिन्थीज भी बोला जाता है इसको, एनेलिडा, आर्थ्रोपोडा, मोलस्का, इकाइनोडर्मेटा। ये जो नॉन कॉर्डेटा ग्रुप है इसके क्या फाइलम है? ये Protozoa, Porifera, Coelenterata, Platyhelminthes, Aschelminthes, Annelida, Arthropoda, Mollusca, Echinodermata. आगे चलकर बात करें अपन कॉर्डेटा की, तो इसको भी आगे चलकर क्लासिफाइड किया गया है। प्रोटोकॉर्डेटा या एक्रेनिएटा इसको बोला जाता है, दो ग्रुप में डिवाइड किया गया, एक यूकॉर्डेटा या क्रेनिएटा भी इनको बोला जाता है। इसको आगे चलकर डिवाइड किया गया सब फाइलम वर्टिब्रेटा के अंदर। यहाँ पर भी तीन सब फाइलम आते हैं, हेमिकॉर्डेटा, यूरोकॉर्डेटा और सिफिलोकॉर्डेटा। वर्टिब्रेटा को आगे चलकर दो डिवीजन में डिवाइड किया गया, एग्नेथा और ग्नेथोस्टोमेटा। एग्नेथा के अंदर है फिर दो क्लास आती हैं, ओस्ट्रेकोडर्मी और साइक्लोस्टोमेटा। ग्नेथोस्टोमेटा है, इसको आगे चलकर दो सुपर क्लास में डिवाइड किया गया, पिसीज और टेट्रापोडा। टेट्रापोडा को फिर आगे चलकर क्लास में डिवाइड किया एम्फीबिया रेप्टिलिया, एविज और मैमल्स। समझ गए? एक मोटा मोटा प्रारूप देखिए एनिमल्स के बारे में, क्योंकि हम Zoology के अंदर जब स्टडी करेंगे तो हमें विभिन्न प्रकार के फाइलम इनका नॉलेज होना चाहिए। मुख्य रूप से दो कैटेगरी कॉर्ड के बेस पे या नोटोकॉर्ड, नर्व कॉर्ड और गिल स्लिट्स के आधार पर दो कैटेगरी बन गई, ठीक है, कि जिनमें नोटोकॉर्ड, नर्व कॉर्ड और गिल स्लिट्स प्रेजेंट है लाइफ की किसी भी अवस्था में, उनको अपन कॉर्डेटा बोलते हैं। सिंपल भाषा में समझ लीजिए कि जिनके अंदर रीढ़ की हड्डी है वो कॉर्डेट है। हालांकि दूसरे वो जिनमें नहीं है वो नोटो नॉन कॉर्डेट है। अब नॉन कॉर्डेट की ये फाइलम हो गई, कॉर्डेटा का भी आगे अपने क्लासिफिकेशन कर दिया। मैं ये क्यों बताना चाह रहा हूँ कि हम पढ़ रहे हैं एनिमल डाइवर्सिटी, और एनिमल डाइवर्सिटी शब्द का मतलब क्या पहले हमें समझना चाहिए कि विभिन्न प्रकार के जो जीव जंतु मौजूद है हमारे आसपास के वातावरण में, इन सभी के लिए जो शब्द काम में लिया गया वह एनिमल डाइवर्सिटी, प्राणी विविधता, यानी विभिन्न प्रकार के प्राणी। अब ये जो विभिन्न प्रकार के फाइलम है इनकी ही हमें इन चार सेक्शन के अंदर स्टडी करनी है। जैसे प्रोटोजोआ से लेकर एस्केलमंथीज या निमेटहेलमंथीज है, इस तक की स्टडी अपन करेंगे सेक्शन ए के अंदर, ठीक है। प्रोटोजोआ, पोरीफेरा, सिलेंट्रेटा, प्लेटीहेलमंथीज, एस्केलमंथीज या निमेटहेलमंथीज, इनकी स्टडी करेंगे अपन सेक्शन ए के अंदर। सेक्शन बी है उसके अंदर अपन यहां से एनालिडा से लेकर इकाइनोडर्मेटा तक की स्टडी करेंगे। इस प्रकार से जो चारों सेक्शन है इसके अंदर टोटल हमें इनके बारे में पढ़ना है। सेक्शन सी है, सेक्शन सी के अंदर आपके प्रोटोकॉर्डेटा है, प्रोटोकॉर्डेटा है, एग्नेथा समूह है, एग्नेथा में ओनली साइक्लोस्टोमेटा है, पीसीज है, इनके बारे में पढ़ना है, पीसीज के एक्वेटिक एडेप्टेशन है। और जो सेक्शन डी है इसके अंदर हमें इन चार एम्फीबिया, रेप्टाइल, एविज और मैमल्स, ये पूरा हमारा सिलेबस है, इसके अकॉर्डिंग हमें पढ़ना है, क्योंकि पहले हमें पता होना चाहिए कि हमारे सिलेबस में दे क्या रखा है। तो सेक्शन ए के अंदर अपन ये पढ़ेंगे, सेक्शन बी के अंदर एनिलिडा से लेकर इकाइनोडर्मेटा तक, ठीक है। सेक्शन सी के अंदर प्रोटोकॉर्डेटा है, एग्नेथा, एग्नेथा के अंदर यानी साइक्लोस्टोमेटा पढ़ेंगे और पीसीज पढ़ेंगे, ये सेक्शन सी के अंदर है। और सेक्शन डी के अंदर एम्फीबिया, रेप्टाइल्स और एवीज, ये सेक्शन डी के अंदर हम पढ़ने वाले हैं। ये विभिन्न प्रकार के जो ग्रुप है इनकी हमें स्टडी करनी है, अध्ययन करना है। पढ़ना किस तरीके से है, हर एक फाइलम का क्या होता है मुख्य लक्षण, क्या है, उसका क्लासिफिकेशन क्या है, इन पॉइंट को ध्यान में रखते हुए हमें स्टडी करना है। अब हमें पता है हमारी जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हमारे आने वाले हैं वो किस प्रकार से अपन कवर कर सकते हैं। हर एक फाइलम को ध्यान में रखते हुए इसकी जो महत्वपूर्ण बातें उसको ध्यान में रखते हुए हम क्या करेंगे, हमारे जो चारों सेक्शन है इसके अंदर सभी फाइलम की हम स्टडी करेंगे। आप प्रारूप समझ गए होंगे कि हमारे इस पेपर के अंदर क्या है और हमें क्या पढ़ना है। तो आइए आगे चलते हैं, बढ़ते हैं और एक एक क्वेश्चन को हम देखते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है वो आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है। संघ प्रोटोजोआ के वर्गीकरण के कुंजी लक्षण हैं, यानी जो फाइलम प्रोटोजोआ है उसका कुंजी लक्षण या की कैरेक्टर कौन सा है, क्योंकि जो भी अपन क्लासिफिकेशन करते हैं तो किसी न किसी लक्षण के आधार पर करते हैं, किसी न किसी को आधार बनाते हैं। जैसे मैंने आपको बताया कोडेटा नॉन कोडेटा, तो वहां अपना आधार क्या था, नोटोकोड, नर्वकोड और गिल स्लिट्स, ये हमारा बेस था। तो यहाँ पर जैसे प्रोटोजोआ है उस प्रोटोजोआ के वर्गीकरण का आधार क्या था, उसका कुंजी लक्षण क्या था। तो इसके अंदर ऑप्शन ए के अंदर आपको दिखाई दे रहा है गमनांग यानी लोकोमोटरी ऑर्गेनल, ठीक है। ऑप्शन जो दो है उसके अंदर है प्रजनन का प्रकार, टाइप ऑफ रिप्रोडक्शन। सी है उसके अंदर ए और बी दोनों है, और जो डी ऑप्शन है उसके अंदर इनमें से कोई नहीं है। अब देखिए कि प्रोटोजोआ का वर्गीकरण है वो किन के आधार पर किया गया, इसके अंदर आपका ऑप्शन हो जाएगा सी, ए व बी दोनों। देखो ए व बी दोनों के अंदर क्या है, गमनांग, लोकोमोटरी ऑर्गेनल्स और टाइप ऑफ रिप्रोडक्शन। फाइलम प्रोटोजोआ जो बनाया गया उसका मुख्य लक्षण क्या था जिसके आधार पर इसका क्लासिफिकेशन आगे हुआ था, उसमें एक तो इसके गमनांग, क्योंकि प्रोटोजोआ के अंदर सारे के सारे सारे जो सदस्य हैं फाइलम प्रोटोजोआ, इसके अंदर सारे जितने भी जीव आते हैं वो कौन से होते हैं, यूनिसेलुलर, एक कोशिकीय प्राणी आते हैं सारे के सारे इसके अंदर, जिनकी बॉडी में एक ही सेल होती है। अब इनमें अलग अलग गमनांग मिलते हैं, लोकोमोटरी ऑर्गेनल मिलते हैं। आगे भी हमारे क्वेश्चन आएगा, वहां देखेंगे सूडोपोडिया है, सीलिया है, फ्लैजिला है, इनको बेस माना गया और इनके रिप्रोडक्शन का जो टाइप है उनको आधार मानकर इनका वर्गीकरण किया गया। तो ऑप्शन यहाँ पर आपका सी सही हो जाएगा। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन है प्रोटोजोआ के गमनांग हैं, लोकोमोटरी ऑर्गेनल्स ऑफ प्रोटोजोन्स। अब प्रोटोजोआ के अंदर गमन अंग कौन कौन से हैं? तो आपका ऑप्शन ए है कसाब, पक्षमाप व पार्श्वपाद, यानी सीलिया, फ्लैजिला व पैरापोडिया। ऑप्शन बी है कसाब व कूटपाद, flagella and pseudopodia. Option C है flagella, cilia and lobopodia. Option D है सीलिया, फ्लैजिला एंड सूडोपोडिया। ठीक है, इसका आपका सही हो जाएगा ऑप्शन डी। कैसे? देखो प्रोटोजोआ के अंदर जो सदस्य हैं उनके अंदर जो गमनांग मिलते हैं वह सूडोपोडिया यानी कूटपाद, सीलिया या पक्षमाप बोलते हैं, और फ्लैजिला। ये लोकोमोटरी ऑर्गन है। तो ऑप्शन डी के अंदर आपको मिल रही है। अब किस किस के अंदर कौन सा मिल रहा है थोड़ा सा वो भी देख लेते हैं। जो अमीबा है, अमीबा के अंदर क्या मिलते हैं? सूडोपोडिया मिलते हैं। कैसी होती है बॉडी? इस प्रकार से अनियमित आकृति की होती है, एक लोब के समान स्ट्रक्चर बाहर निकलती है, संरचना बाहर निकलती है, और इसकी सहायता से क्या करता है, ये लोकोमोशन करता है, गमन करता है। तो ये इसका क्या माना जाता है? गमनांग। कोई स्थायी संरचना नहीं है, अस्थायी संरचना है। जिस दिशा में बढ़ना चाहेगा उसी दिशा में क्या बन जाएगा, सूडोपोडिया का निर्माण हो जाएगा। तो ये मिलता है अमीबा के अंदर। सीलिया किसके अंदर मिलता है? सीलिया मिलता है आपको पैरामीशियम के अंदर। इस प्रकार से पैरामीशियम होता है, उसकी बॉडी पर छोटे छोटे रोम सदृश ऐसी संरचनाएं होती है, इनको बोला जाता है सीलिया। और इसी सीलिया की सहायता से पैरामीशियम क्या करता है, लोकोमोशन करता है, गमन करता है। तो सीलिया किसमें मिला? पैरामीशियम में। और फ्लैजिला किसमें मिलेगा? ये मिलेगा युगलिना के अंदर। युगलिना बना देता हूं आपके सामने।
इस प्रकार से यूग्लिना की बॉडी होती है और एक लंबा सा चाबुक के समान एक धागे जैसी संरचना निकली रहती है। इसको बोला जाता है कसाब या फ्लेजिला, और इसी की सहायता से क्या करता है, ये गमन करता है यूग्लिना। तो समझ गए प्रोटोजोआ के अंदर कौन कौन से गमनांग है। सूडोपोडिया भी है, सीलिया भी है और फ्लेजिला भी है। सूडोपोडिया अमीबा के अंदर है, सीलिया पैरामीशियम के अंदर है और कसाब है वो यूग्लिना के अंदर है। अब अपन बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रोटोजोआ की स्वपोषी जाति का उदाहरण है। ऑटोट्रोपिक स्पीसीज कौन सी है? स्वपोषी, पहले स्वपोषी का मतलब समझिए। ऐसे प्राणी जो अपना भोजन खुद बनाते हैं उनको हम क्या बोलते हैं? स्वपोषी। और एक होता है विषमपोषी, हेटेरोट्रोपिक, जो न्यूट्रिशन के लिए अपना भोजन के लिए स्वपोषियों पर निर्भर करते हैं। जहां पर जो प्लांट होते हैं, प्लांट सारे के सारे क्या होते हैं? स्वपोषी। एनिमल जितने भी होते हैं वो क्या होते हैं? विषमपोषी या हेटेरोट्रोपिक। आपको लगता बोला सर हम भी तो खाना खुद ही बनाते हैं, ऐसे खुद बनाना नहीं होता है, लेकिन जो खाना बनाने के लिए अपन रॉ मटेरियल काम में लेते हैं वो हमें कहाँ से मिलता है? वो हमें पादपों से मिलता है। ऐसे यदि अपन स्वपोषी होते तो क्या हम जाकर धूप में खड़े हो जाएंगे तो क्या हमारी बॉडी में भोजन बनने लग जाएगा? ऐसा होता तो बहुत आसान काम हो जाता। धूप में जाकर खड़े हो जाते, जो कुछ जिसकी रिक्वायरमेंट होती वो बोल देते वो बन जाता, लेकिन ऐसा नहीं होता है। जिनके अंदर क्लोरोप्लास्ट होता है सेल के अंदर, हरित लवक, वही क्या कर सकते हैं, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के द्वारा अपना भोजन खुद बना सकते हैं। ऐसे जीवों को बोलते हैं अपन स्वपोषी। इसमें पूछा कि प्रोटोजोआ, जैसा कि हमने कहा कि जो एनिमल होते हैं वो क्या होते हैं, विषमपोषी होते हैं, हेटेरोट्रोफिक। लेकिन प्रोटोजोआ के अंदर एक ऐसी जाति है जो क्या करती है, अपना भोजन खुद बनाती है। देखिए ऑप्शन के अंदर इसमें देखकर आपको कौन सा लग रहा है, इसमें होगा यूग्लिना। यूग्लिना क्या होता है, इसके अंदर क्लोरोप्लास्ट मिलते हैं और ये अपना भोजन खुद बना सकता है। तो ये प्रोटोजोआ की एक स्वपोषी जाति होगी, इसीलिए यूग्लिना को पादप व जंतु जगत के मध्य की योजक कड़ी भी कहा जाता है।
Connective link between plant and animal. देखो कनेक्टिव लिंक या योजक कड़ी क्या होती है, जो दो ग्रुप के जैसी विशेषताएं रखता है। वैसे देखें तो यूग्लिना क्या है, एनिमल है, एक जंतु है, लेकिन पोषण के आधार पर बात करें तो ये पादपों की तरह बिहेव कर रहे हैं, क्योंकि क्लोरोप्लास्ट किसमें मिलता है, पादपों के अंदर मिलता है, जंतुओं में नहीं मिलता है, लेकिन इसमें पाया जाता है, दोनों के जैसे लक्षण है। इसलिए यूग्लिना को पादप और जंतु जगत के मध्य की योजक कड़ी भी कहा जाता है। ये भी ध्यान में रखिए, ऐसे भी क्वेश्चन बन सकता है कि पादप जगत व जंतु जगत के मध्य की योजक कड़ी कौन सी है, तो वो भी क्या है, यूग्लिना है। ठीक है, और इस प्रकार से जैसे आपको क्वेश्चन दिया गया कि प्रोटोजोआ की स्वपोषी जाति कौन सी है, उसका ऑप्शन क्या हो जाएगा, यूग्लिना हो जाएगा। अब बात करते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वह जैव संदीप्त एक कोशिकीय जीव है, बायोल्यूमिनेसेंट यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म। जैव संदीप्त जो क्या करता है, एक प्रकार से लाइट उत्पन्न करता है, जिनसे प्रकाश उत्पन्न होता है, ऐसे जीव को बोलते हैं जैव संदीप्त जीव। तो ऐसा कौन सा जीव है इनमें से जो जैव संदीप्त है? ट्राई नोक्टिल्यूका है, ट्राइकोनिम्फा है, मोनोसिस्टिस है और हेल्टेरिया। इसका ऑप्शन हो जाएगा नोक्टिल्यूका, ऑप्शन ए। ए पर लगा लीजिए, नोक्टिल्यूका है, वो जैव संदीप्त, सीधा क्वेश्चन बनता है। ठीक है, इंपॉर्टेंट है काफी है। जैव संदीप्त कौन सा प्राणी है इनमें से, कौन सा जीव है, तो ये नोक्टिल्यूका हो जाएगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, पोरीफेरा में पोषण में सहायक है नाल तंत्र, पाचन तंत्र, आहार नाल और आमाशय। अब जो फाइलम पोरीफेरा है, देखो पोरीफेरा के अंदर पूछा है कि पोषण के अंदर कौन सहायक है, इनके न्यूट्रिशन में कौन मदद करता है, कौन सा सिस्टम करता है। इसका ऑप्शन हो जाएगा केनाल सिस्टम, नाल तंत्र। अब ये तो ऑप्शन तो हो गया, बोले पोरीफेरा के अंदर नाल तंत्र के द्वारा न्यूट्रिशन होता है, पोषण में सहायक, लेकिन नाल तंत्र होता क्या है? देखो जो पोरीफेरा के सदस्य हैं, पहला फाइलम मैंने आपको बताया प्रोटोजोआ, दूसरा कौन सा पोरीफेरा। इस नाम में देखिए क्या छुपा, पोरीफेरा। पोरी बना शब्द पोर से, और पोर का मतलब क्या होता है, छिद्र। इनकी पूरी बॉडी क्या होती है, छिद्रित होती है।
ये ऐसे प्राणियों का ग्रुप है जिनकी बॉडी पोर्ड होती है, छिद्रित होती है, पूरी बॉडी पर छेद मिलते हैं। अब जो प्रोटोजोआ के सदस्य थे अमीबा, पैरामीशियम, यूग्लीना, ये एक कोशिका वाले प्राणी थे, सीधे पानी के संपर्क में थे, तो डायरेक्ट क्या होता है, बॉडी सरफेस से इनमें पोषण की प्रक्रिया, श्वसन की, उत्सर्जन की, वो सारी क्रियाएं हो जाती है। इससे आगे वाला ग्रुप आता है वो पोरीफेरा। प्रोटोजोआ के बाद में जितने भी प्राणी आएंगे सारे के सारे क्या होंगे, बहुकोशिकीय होंगे, मल्टीसेलुलर होंगे। अब बहुत सारी कोशिकाएं होंगी तो सामान्य विसरण के द्वारा हर काम होना मुश्किल हो जाता है। विसरण का मतलब, विसरण या डिफ्यूजन का मतलब किसी पदार्थ का अपनी अधिक सांद्रता से कम सांद्रता की ओर गमन, वो कहलाता है विसरण। अब जैसे अमीबा ये, अब यहां पर क्या होगा, यहां पर जैसे श्वसन की बात करें, ऑक्सीजन की कंसंट्रेशन ज्यादा है यहाँ, तो बाहरी माध्यम से इसके अंदर आ जाएगी, अधिक सांद्रता से कम सांद्रता की ओर। ऐसा प्रक्रम क्या है, विसरण या डिफ्यूजन है। अब इनके अंदर क्या होता है, मल्टीसेलुलर है, बहुकोशिकीय है, इसलिए इनकी बॉडी में क्या होते हैं, नलिकाओं का एक जाल पाया जाता है, नाल तंत्र। देखो केनाल, नलिकाएं होती हैं, पोर होते हैं, वो नलिकाओं में खिलती खुलेगी, उनके थ्रू पानी बॉडी के अंदर जाएगा, प्रत्येक कोशिका पानी के संपर्क में आएगी और वो अपना सामान्य कार्य कर लेगी। ठीक है, इस प्रकार के सिस्टम को बोला जाता है नाल तंत्र। पूरी बॉडी के अंदर ये मिलता है। ये पोरीफेरा के सदस्यों का विशिष्ट लक्षण है, इन्हीं में मिलता है नाल तंत्र। हालांकि पोषण में ही नहीं, ये श्वसन में भी सहायक है। नाल तंत्र किस किस में सहायक है, पोषण या न्यूट्रिशन के अंदर भी सहायक है, श्वसन के अंदर भी सहायक है, उत्सर्जन में भी सहायक है, प्रजनन में भी सहायक है, रिप्रोडक्शन। अब ये नहीं कि पोषण ही मिले, आपको ऐसा भी पूछ ले कि पोरीफेरा में श्वसन में कौन सा तंत्र सहायक है, तो भी नाल तंत्र होगा ऑप्शन। उत्सर्जन के अंदर भी क्या होगा, ये होगा। प्रजनन के अंदर भी क्या हो जाएगा, केनाल सिस्टम ही होगा। यानी पोरीफेरा के सदस्यों में पोषण, उत्सर्जन, श्वसन, प्रजनन, इन सब क्रियाओं में जो सहायक होता है वो क्या होता है, केनाल सिस्टम या नाल तंत्र। नलिकाओं का जाल होता है जिससे पानी बॉडी में जाता है, प्रत्येक कोशिका पानी के संपर्क में आती है, फिर वो विसरण के द्वारा अपना काम कर लेती है। तीन प्रकार के केनाल सिस्टम मिलते हैं पोरीफेरा के सदस्यों में, एस्केनोइड, साइकोनोइड और ल्यूकोनोइड केनाल सिस्टम। ठीक है, तो ऑप्शन हो जाएगा इसका canal system. Next question, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न वर्ग के सदस्यों को ग्लास स्पंज भी कहा जाता है। किस क्लास के सदस्यों को अपन ग्लास स्पंज बोलते हैं? पोरीफेरा के जो सदस्य होते हैं, अभी हम बात कर रहे थे पोरीफेरा की। पोरीफेरा के जो सदस्य हैं इनका सामान्य नाम क्या? स्पंज। इनको सामान्यतः स्पंज कहा जाता है। अब इनकी जो अलग अलग क्लास है, इन क्लास के सदस्यों के कुछ नाम है। जैसे क्वेश्चन के अंदर आपको क्या दिया है, निम्न वर्ग के यानी कौन सी क्लास के सदस्यों को ग्लास स्पंज भी कहा जाता है। ग्लास स्पंज क्योंकि संरचना कहीं ना कहीं क्या होती है, ग्लास के जैसी, क्योंकि इन सदस्यों के अंदर कैल्शियम से बनी कंटिकाएं स्पिक्यूल्स मिलती है जो इनका अंतःकंकाल बनाती है, एक्सोस्केलेटन बनाती है। और कुछ सदस्यों का शरीर होता है वो कांच की गिलास के जैसी संरचना हो जाती है, उनको बोलते हैं अपन ग्लास स्पंज। इसका आपका ऑप्शन हो जाएगा हेक्सेक्टिनिडा, ऑप्शन डी हेक्सेक्टिनिडा। हेक्सेक्टिनिडा क्लास के जो सदस्य हैं उनको कहा जाता है ग्लास स्पंज। ठीक है, तो ऑप्शन हो जाएगा डी। इसके साथ में डेमोस्पोंजी जो क्लास है, डेमोस्पोंजी क्लास के जो सदस्य हैं इनका भी सामान्य नाम है वो ध्यान में रखिए, इनको बोला जाता है बाथ स्पंज। जैसे नहाने वाला, स्नान करने वाला जो स्पंज आता है उसकी तरह, तो उसको बोला जाता है बाथ स्पंज। तो ये भी ध्यान में रखिए, डेमोस्पोंजी क्लास के जो स्पंज होते हैं उनको सामान्यतः बाथ स्पंज कहा जाता है। और एक क्लास और है जो स्क्लेरोस्पोंजी है। भाई ये जो कैलकेरिया है, डेमोस्पोंजी है, स्क्लेरोस्पोंजी है, हेक्सेक्टिनिडा है, ये सारी की सारी पोरीफेरा की क्लास है। अब देखो क्लास के भी नाम ध्यान में रखिए, क्योंकि आपको सीधा क्वेश्चन ऐसे भी बन सकता है कि पोरीफेरा की क्लास कौन सी है। तो केल कोई कैलकेरिया है, डेमोस्पोंजी है, स्क्लेरोस्पोंजी है, हेक्सेक्टिनिडा है, ये सारे के सारे पोरीफेरा की क्लास है। और इनके कुछ कॉमन नाम हेक्सेक्टिनिडा के सदस्यों को ग्लास स्पंज और डेमोस्पोंजी क्लास के सदस्यों को बाथ स्पंज कहा जाता है। स्क्लेरोस्पोंजी है, कैलकेरिया, ये भी क्या है, पोरीफेरा की क्लास ही है दोनों, तो ये भी ध्यान में आप रखिए। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन है, वीनस की पुष्प टोकरी नाम से ज्ञात जीव का नाम है। कौन से जीव को इनमें से वीनस की पुष्प टोकरी या वीनस फ्लावर बास्केट के नाम से जाना जाता है? सीधा सीधा है, नाम ध्यान में रखिए, यूप्लेक्टेला कॉमन नाम है ये। वीनस की पुष्प टोकरी कहा जाता है यूप्लेक्टेला को। यह भी पोरीफेरा का ही एक सदस्य है यूप्लेक्टेला। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, संघ पोरीफेरा का जैविक संगठन है। What level of biological organisation are the member of the phylum Porifera? यानी पोरीफेरा के जो सदस्य हैं उनके शरीर का संगठन किस स्तर का है। अब इससे समझिए, बोलो लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन या शारीरिक संगठन या शरीर का संगठन का मतलब क्या है। हमारे बारे में सोचिए, हमारे शरीर का संगठन किस स्तर का है, तो हम कहेंगे बोले साहब हमारे शरीर में अंग है और तंत्र है, यानी हमारी बॉडी है वो अंग और तंत्र स्तर की है, ऑर्गन सिस्टम लेवल की। लेकिन क्या पोरीफेरा के सदस्यों के अंदर अंग और तंत्र है? नहीं। जैसा मैंने बताया कि जो विभिन्न फाइलम है, एक पैटर्न ध्यान में रख लीजिए, सारे फाइलम से संबंधित क्वेश्चन आपका क्लियर हो जाएगा। पहले तो आप फाइलम के नाम ध्यान में रखिए सभी के, प्रोटोजोआ, पोरीफेरा, सिलेंट्रेटा, प्लेटीहेलमिन्थीज, एस्केलमिन्थीज, एनेलिडा, आर्थ्रोपोडा, मोलस्का और इकाइनोडर्मेटा। अब देखिए प्रोटोजोआ के जो सदस्य हैं बॉडी के अंदर मात्र और मात्र क्या एक सेल है, इसका मतलब इनके शरीर का संगठन है वो किस लेवल का होता है? जीवद्रव्य स्तर का, प्रोटोप्लाज्मिक लेवल का होता है, जीवद्रव्य स्तर का। प्रोटोजोआ की बात कर रहा हूं क्योंकि एक ही सेल है और सेल के अंदर क्या प्रोटोप्लाज्म है, जीवद्रव्य, उसी के द्वारा क्या करेगा, अपनी सारी जैविक क्रियाएं करेगा, तो इनका लेवल माना जाता है इस लेवल का। अब यहां से लेकर आगे वाले जितने भी आएंगे, चाहे बाद में कोर्डेट आए, सारे के सारे क्या है, ये मल्टी सेलुलर है, ये सारे बहुकोशिकीय जीव है, बहुत सारी कोशिकाएं। तो हम आगे देखेंगे पोरीफेरा के जो सदस्य होते हैं इनके शरीर का संगठन होता है सेलुलर लेवल का, Cellular level organisation. Multicellular तो है, बहुकोशिकीय। अब आपके दिमाग में आएगा, बोले जो बहुत सारी कोशिकाएं हैं, बहुकोशिकीय प्राणी होगा तो बहुत सारी कोशिकाएं तो मिलकर किसका निर्माण कर लेती है? उत्तक का निर्माण कर लेती है, टिश्यू का। तो इनकी बॉडी का लेवल कैसा होना चाहिए? टिश्यू लेवल का होना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं है, क्योंकि इनकी मल्टीसेलुलर है, बहुत सारी कोशिकाएं हैं, लेकिन इन कोशिकाओं में क्या पाया जाता है? लेबर डिवीजन पाया जाता है, श्रम विभाजन। कोशिकाएं स्वतंत्र रूप से अपना अपना काम करती है। उत्तक का जब कहेंगे, जब समूह की सारी कोशिकाएं मिलकर एक पर्टिकुलर काम करेंगी, तब उस कोशिकाओं के समूह को क्या कहेंगे? उत्तक कहेंगे। यदि कोशिकाएं स्वतंत्र रूप से काम कर रही हैं तो उसको उत्तक नहीं कहेंगे। अब ये मल्टीसेलुलर तो है, लेकिन कोशिकाएं स्वतंत्र रूप से अपना काम कर रही हैं, इसलिए पोरीफेरा के जो सदस्यों के शरीर का संगठन किस लेवल का माना जाता है? कोशिकीय स्तर का माना जाता है। इस क्वेश्चन का तो आपका उत्तर हो जाएगा ये, लेकिन मैं आगे वाले भी बता देता हूं। सामान्य अपन पैटर्न पढ़ते हैं, बोले कोशिका, सेल, कोशिकाओं से क्या बनते हैं? टिश्यू, उत्तक बनते हैं। उत्तक से क्या बनेंगे? अंग यानी ऑर्गन बनते हैं, और बहुत सारे अंग मिलकर क्या बना देंगे? अंग तंत्र बना देते हैं। ये पैटर्न आप सब समझते हैं, हमारी बॉडी में भी देखते हैं। कोशिका कोशिका से क्या मिलता है? बनता है उत्तक बनता है, उत्तक से क्या बन जाता है? ऑर्गन बन जाता है, ऑर्गन से क्या बन जाता है? ऑर्गन सिस्टम। इसी पैटर्न को ध्यान में रखिए। यहां से क्या बन गई? सेल बन गई, सेलुलर लेवल का। इनकी बॉडी का लेवल किस लेवल का आ जाएगा? उत्तक स्तर का, यानी टिश्यू लेवल, टिश्यू लेवल का। प्लेटिहेल्मिन्थीस के सदस्यों का कैसा जाएगा? ऑर्गन लेवल का, अंग स्तर का। एस्केलमिन्थीस के सदस्यों का कैसा जाएगा? अंग तंत्र, यानी एस्केहेल्मिन्थीस या निमेटहेल्मिन्थीस, ध्यान में रखिए, ऑर्गन सिस्टम। इनके शरीर का संगठन होता है अंग तंत्र, और अंग और तंत्र जो लेवल होता है वो सबसे डेवलप्ड होता है। तो ये बताइए आगे वाले जो सदस्य हैं उनके शरीर का संगठन कैसा होगा? अब अंग तंत्र यहाँ पर विकसित पैटर्न स्थापित हो गया, इसका मतलब आगे वाले जितने भी प्राणी आएंगे सबकी बॉडी का लेवल कैसा होगा? अंग तंत्र स्तर का, यानी सबके शरीर में क्या मिलेंगे? विभिन्न प्रकार के कामों को करने के लिए विभिन्न प्रकार के अंग होंगे और तंत्र होंगे। हाँ, इतने ही है कि यहाँ पर सारे तंत्र डेवलप नहीं होते, लेकिन धीरे धीरे तंत्र इनमें बनने लग जाते हैं। अब यहाँ पर एक क्वेश्चन क्यों बनता है? क्योंकि देखने में कैसे हैं ये मल्टी सेलुलर है, तो मल्टी सेलुलर देखकर ऐसा आता है कि शायद उत्तक स्तर का संगठन होगा, लेकिन नहीं, इनका स्तर होता है सेलुलर स्टेज का, इनका टिश्यू लेवल का, इनका ऑर्गन, इसके बाद में सबका ऑर्गन सिस्टम। ये पैटर्न ध्यान रहेगा आपको फाइलम का इस क्रम से, तो इन चीजों को याद रखना आसान हो जाएगा। इस क्वेश्चन का आपका जो ऑप्शन है वो हो जाएगा बी, कोशिकीय स्तर का। अब बात करते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की।
अगला हमारा क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा लक्षण निडेरिया के लिए सही है? Which of the following character apply to the phylum Cnidaria? Cnidaria या सिलेंट्रेटा, सिलेंट्रेटा का दूसरा नाम क्या है? निडेरिया बोला जाता है। इनके संदर्भ में अपने कोई पूछ रहा है कि कौन सा लक्षण निडेरिया के लिए सही है? समांगी खंडी भवन यानी समान रूप से खंडों का मिलना पहला, दूसरा है दृढ़ गुहिक देह गुहा या साइजोसिलिक सिलोम, तीसरा बहुरूपता और चौथा डाइप्लूरा, डाइप्लूरुला लार्वा। इसका आपका जो ऑप्शन है वो हो जाएगा बहुरूपता, पॉलीमॉर्फिज्म। समझिए बहुरूपता का क्या है। जब कोई भी जीव होता है उसमें दो या दो से अधिक बॉडी के रूप मिलते हैं या दो या दो से अधिक देह रूप मिलते हैं तो उसको बोला जाता है बहुरूपता। यानी नाम से बहु मतलब ज्यादा, रूपता मतलब रूप। सबसे सिंपल एग्जांपल समझ सकते हो आप हनीबी से, मधुमक्खी से। मधुमक्खी में आप देखते हो ना, रानी होती है, नर होता है या ड्रोन जिसको बोलते हैं, और वर्कर होते हैं। है मधुमक्खी, लेकिन तीन अलग रूप हैं कि नहीं है, तो वो बहुरूपता है। उसी प्रकार से यहाँ पर जो निडेरिया है या सिलेंट्रेटा है उसके सदस्यों में भी क्या पाई जाती है? बहुरूपता पाई जाती है। यानी इनके सदस्य एक से ज्यादा रूपों के अंदर आपको देखने को मिलेंगे। जैसे निडेरिया के सदस्य होते हैं उनमें दो अवस्थाएं मिलती है, एक होती है पोलिप और एक होती है मेडूसा। पोलिप क्या होता है? सेसाइल होता है, स्थानबद्ध होता है, एक जगह पर रहता है जी वही। लेकिन ये रिप्रोडक्शन के द्वारा क्या पैदा करेगा? ये मेडूसा पैदा करता है। ये देखने में एक पेड़ के जैसा लगेगा और एक आपको छत्ते के समान लगेगा, अम्ब्रेला शेप्ड, कुछ इस प्रकार से होता है। ये इसका मेडूसा रूप होता है, ये टेंटाकल निकले रहते हैं इस प्रकार से, जो फ्री लिविंग होता है। लेकिन मेडूसा क्या करेगा? ये किसको पैदा करता है? ये पोलिप को पैदा करता है। इसकी बॉडी कुछ इस प्रकार से होगी, इस प्रकार से समझ लीजिए। तो दो अलग अलग रूप हैं, इसलिए क्या बोलेंगे? बहुरूपता। ये किसमें देखने को मिलती है? ये निडेरिया या सिलेंट्रेटा फाइलम के सदस्यों में देखने को मिलती है। इसका ऑप्शन हो जाएगा आपका बहुरूपता। अगला क्वेश्चन, अगला नाइडेरिया संघ की सममिति है। निडेरिया है वोट सिमेट्री, कौन सी सममिति इसके अंदर पाई जाती है? द्विपार्श्व, बायलेटरल, अरीय, गोलीय और असममिति। पहले तो ये समझते हैं कि इसमें सममिति कौन सी है। निडेरिया के जो सदस्य होते हैं उनके अंदर अरीय सममिति पाई जाती है, रेडियल सिमेट्री। पहले सिमेट्री शब्द को समझिए, इसका मतलब क्या है? सिमेट्री या सममिति, शरीर में अंगों का व्यवस्थापन, वो क्या कहलाता है? सममिति कहलाती है। जैसे कि यदि किसी एक जीव को, ये मान लीजिए एक जीव है, इसको अपन एक ही मुख्य एक्सिस से दो बराबर भागों में विभाजित कर सकते हैं। शब्दों को समझिए कि एक एक्सिस से अपन किसी प्राणी को कितने, यानी कितनी ऐसी एक्सिस बॉडी से निकल सकते हैं कि दो बराबर भागों से डिवाइड कर सकते हैं। एक बार अपनी बॉडी से समझ लीजिए, हमारी बॉडी में एकमात्र ये एंगल है कि जिससे अपन क्या कर सकते हैं, शरीर के लगभग दो बराबर भाग बना सकते हैं। इस एंगल से डिवाइड करेंगे तो लगभग दो बराबर भाग बन जाएंगे। क्या इस एंगल से डिवाइड करेंगे तो दो बराबर भाग बनेंगे? नहीं बनेंगे। तो जब किसी भी जीव को एक ही मुख्य अक्ष से दो बराबर भागों में विभाजित किया जा सकता है, उसको बोलते हैं द्विपार्श्व सममिति। सममिति के टाइप कितना वो बता देता हूं। गोलीय या स्फेरिकल, गोलीय सममिति होती है, अरीय या रेडियल सममिति होती है, द्विपार्श्व या बायलेटरल होती है, और चौथा बोल देते हैं असममित या असममिति, एसिमेट्रिकल। अब जो प्राणी बिल्कुल गोल आकृति के होते हैं, गेंद के समान, जिनमें न कोई आगे का भाग होता है स्पष्ट कि ये आगे का, ये पीछे का, या ऊपर का, नीचे का, जो बिल्कुल गोल है, उसको कितने भी एंगल से डिवाइड करिए, इधर से करिए, इधर से करिए, इधर से करिए, दो बराबर भाग अपन बना सकते हैं। ऐसी समिति को बोला जाता है गोलीय सममिति। द्विपार्श्व का मैंने आपको बता ही दिया कि कोई भी जीव को एक ही मुख्य एक्सिस से अपन दो बराबर भागों में विभाजित कर सकते हैं, तो वो क्या कहलाएगी? द्विपार्श्व सममिति कहलाएगी। बाइलेटरल, देखो नाम से है, द्वि का मतलब दो, पार्श्व। जैसे ये मेरी बॉडी है, ये मेरी बॉडी के दोनों क्या पार्श्व भाग है। अब इस एंगल से डिवाइड करूंगा तो दो पार्श्व भाग बन जाएंगे कि नहीं बन जाएंगे? ये समझ लीजिए जीव एक है, किसी भी जीव का ये भाग होता है पृष्ठ, नीचे वाला होता है अधर, साइड वाला होता है पार्श्व। अब मैंने इसको इस एंगल से डिवाइड किया तो ये दो पार्श्व भाग बन गए कि नहीं बन गए? तो यदि एक किसी मुख्य एक्सिस से किसी जीव को दो बराबर भागों में विभाजित किया जा सकता है तो वो कहलाती है द्विपार्श्व सममिति। लेकिन जब किसी जीव को एक से ज्यादा एंगल से अपन दो बराबर भागों में विभाजित कर सकते हैं तो वो क्या कहलाएगी? अरीय सममिति या रेडियल सिमेट्री। और जब किसी भी एंगल से दो बराबर भागों में विभाजित नहीं कर सकते तो वो कहलाती है असममिति। अब यहां ध्यान दीजिए, निडेरिया के जो सदस्य हैं, सिलेंट्रेटा के सदस्य, उनमें कौन सी सममिति मिलेगी? उसमें अरीय सममिति मिलेगी। निडेरिया के बाद में नंबर किसका आता है? Platyhelminthes, Aschelminthes, Annelida, Arthropoda, Mollusca, Echinodermata. ध्यान रखिए, प्लेटीहेलमिन्थीज से लेकर आगे वाले जितने भी सदस्य आएंगे सब में कौन सी सममिति होती है? द्विपार्श्व सममिति। एक अपवाद ध्यान में रखिए इकाइनोडर्मेटा का। इकाइनोडर्मेटा का जो वयस्क होता है, अडल्ट इसका, उस वयस्क में तो कौन सी सममिति मिलती है? अरीय सममिति मिलती है। और इसका जो लार्वा होता है, जिसका नाम होता है बाइपिनेरिया, इकाइनोडर्मेटा का लार्वा का नाम है बाइपिनेरिया, वो आगे बात करेंगे, आगे क्वेश्चन में आ जाएगा हमारे। इसके लार्वा में कौन सी सममिति मिलती है? उसमें मिलती है बेटा द्विपार्श्व सममिति, बाइलेटरल सिमेट्री। बाकी प्लेटीहेलमिन्थीस से आगे वाले जितने भी सदस्य हैं सब में कौन सी सममिति मिलने वाली है? द्विपार्श्व सममिति। याद रह जाएगा आराम से। निडेरिया में अरीय सममिति, निडेरिया से ध्यान रखें क्योंकि प्रोटोजोआ वाले सदस्य क्या एक कोशिकीय है, या तो कोई गोलीय सममिति मिलेगी जो गोल शेप का होगा, या उसमें असममित होंगे। निडेरिया के अंदर अरीय सममिति है, रेडियल सिमेट्री है। प्लेटीहेलमिन्थीस से लेकर आगे वाले सभी सदस्य इकाइनोडर्मेटा को छोड़कर सब में क्या मिलेगी? द्विपार्श्व सममिति। आपको पूछे प्लेटीहेलमिन्थीस के सदस्यों में कौन सी सममिति होगी? द्विपार्श्व। एस्केलमिन्थीस के सदस्यों में कौन सी सममिति है? द्विपार्श्व या बायलेटरल। एनेलिडा में कौन सी है? द्विपार्श्व। मोलस्का में कौन सी है? द्विपार्श्व। आर्थ्रोपोडा में कौन सी है? द्विपार्श्व। समझ गए मेरी बात को? ठीक है, तो इस क्वेश्चन का आपका ऑप्शन हो जाएगा अरीय सममिति, बी ऑप्शन। अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, दंश कोशिकाएं हैं निमेटोसिस्ट आर। निमेटोसिस्ट के बारे में पूछा, दंश कोशिका के बारे में क्या है ये? ये देखो जो निडेरिया है, Cnidaria Coelenterata, Protozoa, Porifera, Cnidaria Coelenterata, इसकी बात कर रहे हैं। ठीक है, फाइलम सिलेंट्रेटा या निडेरिया के जो सदस्य होते हैं उनके अंदर एक स्पेशल सेल पाई जाती है जो इनका विशिष्ट लक्षण है। आपको क्वेश्चन ऐसे भी मिल सकता है, बोलो दंश कोशिका किस फाइलम के सदस्यों में पाई जाती है, या निमेटोसिस्ट या निमेटोब्लास्ट भी बोला जाता है, किन सदस्यों में पाई जाती है? तो वो पाई जाती है निडेरिया में या संघ सिलेंट्रेटा के सदस्यों में। काम क्या है इसका? दंश कोशिका या निमेटोसिस्ट नाम से दंश, दंश का मतलब दगने का काम करती है, ये प्रोटेक्शन का काम करती है, यानी सुरक्षा प्रदान करती है, एक प्रकार की सेल होती है। अभी जो मैंने बताया कि सिलेंट्रेटा के सदस्यों में बहुरूपता मिलती है, पोलिप और मेडुसा, इनमें जो धागे से बनाए थे मैंने टेंटाकल, उन टेंटाकल में ये पाई जाती है। टेंटाकल को लहराते हैं, जैसे कोई प्रेडेटर या कोई छोटा जीव संपर्क में आया, ये दंश कोशिका डायरेक्ट उसकी बॉडी में एंटर हो जाती है, यानी इनके अंदर टॉक्सिक पदार्थ होता है जो उस पर छोड़ देती है शरीर में। जैसे अपन निडल लगाते हैं, सीरिंज लगाते हैं, सुई लगाते हैं, उस तरीके का काम करती है दंश कोशिकाएं। एक तो काम हो गया इनका प्रोटेक्शन का, सुरक्षा प्रदान करेंगी। दूसरा क्या करेंगी, जिसको मारा है उसी को क्या करेंगी, भोजन के रूप में काम में ले लेंगी। तो कहीं ना कहीं दोनों काम हो गए। इसका काम क्या हो गया, पोषण भी हो गया, पोषण में भी सहायक होंगी और सुरक्षा भी प्रदान करती है। ये दोनों काम इसके हो गए। तो आपका ऑप्शन हो जाएगा डी, आत्मरक्षा व भोजन पकड़ने में सहायक होती है। सुरक्षा भी करती है इनके, आत्मरक्षा भी करेंगी और भोजन को पकड़ने में भी क्या करेंगी, सहायता करेंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, निडेरिया के शरीर में पाई जाने वाली गुहा कहलाती है। The cavity of cnidarian body is known as. देह गुहा कहलाती है, जठर संवाही गुहा कहलाती है, स्पंजोसील कहलाती है, आंतर गुहा कहलाती है। इनकी जो गुहा कहलाती है वो जठर संवाही गुहा कहलाती है। निडेरिया की जो गुहा होती है, देखो निडेरिया का एक नाम और है सिलेंट्रेटा। सिलेंट्रोन शब्द है, ये बना सिलेंट्रेटा में सिलेंट्रोन नाम से सिलेंट्रोन केविटी, सिलेंट्रोन या जिसको क्या बोला जाता है, गैस्ट्रोवेस्कुलर केविटी। जैसे हमने कहा कि दंश कोशिका या निमेटोसिस्ट निडेरिया का विशिष्ट लक्षण है, वैसे गैस्ट्रोवेस्कुलर केविटी है, ये भी इनका एक विशिष्ट लक्षण है। ये इन्हीं सदस्यों के अंदर पाई जाती है और एक प्रकार से न्यूट्रिशन की साइट होती है, यहाँ पर भोजन का पाचन है वो होता है। तो निडेरिया की जो गुहा होती है वो कहलाती है गैस्ट्रोवेस्कुलर केविटी या जठर संवाही गुहा, ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, संघ नाइडेरिया का लार्वा है, इसका ऑप्शन हो जाएगा आपका प्लेनुला लार्वा। क्या समझते हैं? अब पहले तो ये समझना कि लार्वा किस बला का नाम है।
देखो बेटा, परिवर्धन होता है दो प्रकार का। एक परिवर्धन होता है प्रत्यक्ष, डायरेक्ट डेवलपमेंट, एक होता है अप्रत्यक्ष, इनडायरेक्ट डेवलपमेंट। दोनों का मतलब समझिए, जहां जन्म के समय संतान होती है मॉर्फोलॉजिकल या देखने में अपने पेरेंट्स के जैसे लगती है, ऐसे परिवर्धन को बोलते हैं अपन प्रत्यक्ष परिवर्धन। मनुष्य में देख लीजिए, जन्म के समय जो बच्चा होता है उसमें वो सारे लक्षण होते हैं जो उसके पेरेंट्स में होते हैं। छोटा जरूर होता है आकार में, लेकिन हमारे बॉडी के जो लक्षण होते हैं वो सारे बच्चे में मिलते हैं। इस प्रकार का परिवर्धन क्या कहलाता है? प्रत्यक्ष परिवर्धन। लेकिन जिन प्राणियों के अंदर जन्म के समय संतान होती है वो अपने पेरेंट्स के जैसे नहीं होती है, इस प्रकार का परिवर्धन कहलाएगा इनडायरेक्ट डेवलपमेंट, अप्रत्यक्ष परिवर्धन। किनमें मिलता है? जिन प्राणियों के अंडे में पोषण कम होता है, वहां पूरा परिवर्धन अंडे के अंदर हो नहीं पाता है, अल्प विकसित संरचना बाहर निकलती है और उसी संरचना को क्या बोला जाता है? लार्वा। और यही लार्वा आगे चलकर न्यूट्रिशन लेता है, पोषण लेता है, ग्रोथ करता है और बाद में किसमें कन्वर्ट हो जाता है? ये अडल्ट में कन्वर्ट हो जाता है, यानी वयस्क के अंदर रूपांतरित हो जाता है। तो जहां अप्रत्यक्ष परिवर्तन होगा वहां लार्वा मिलेगा। ऐसे कह सकते हैं कि जहां लार्वा, इसका मतलब वहां कौन सा परिवर्तन है? अप्रत्यक्ष परिवर्तन है। तो जो निडेरिया है या सिलेंट्रेटा के जो सदस्य हैं उनके अंदर भी अप्रत्यक्ष परिवर्तन होता है और अप्रत्यक्ष परिवर्तन के अंदर जो लार्वा इनके अंदर बनता है वो लार्वा है प्लेनुला लार्वा, ऑप्शन बी। ध्यान में रखिए, जितने भी लार्वा के नाम आते हैं वो काफी इंपॉर्टेंट है, डेफिनेट क्वेश्चन आपको मिलने वाले लार्वा के नाम में से। तो निडेरिया के अंदर या सिलेंट्रेटा के अंदर है जो लार्वा मिला, उस लार्वा का नाम क्या है? प्लेनुला लार्वा है। ठीक है, चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला हमारा क्वेश्चन है, निम्न में से क्या संघ प्लेटीहेलमिन्थीज की विशेषता नहीं है? यानी इनमें से प्लेटीहेलमिन्थीज जो फाइलम है उसमें कौन सी विशेषता नहीं पाई जाती है? नहीं पूछा, ध्यान देना, विशेषता नहीं है। ट्रिप्लोब्लास्टिक, बायलेटरल सिमेट्री, सिफेलाइजेशन, उसी में है अरीय सममिति। क्या नहीं मिलेगा प्लेटीहेलमिन्थीज के सदस्यों में? देखिए निडेरिया के बाद में जो अगला हमारा फाइलम आता है वो आता है प्लेटीहेलमिन्थीज। इसमें जिन भी प्राणियों को रखा गया है वो सारे के सारे कौन से? चपटे कृमि। प्लेटीज का मतलब ही होता है फ्लेट, फ्लेट वो चपटे कृमि, जो सारे चपटे होते हैं। जैसा मैंने बताया कि निडेरिया के अंदर अरीय सममिति है, प्लेटीहेलमिन्थीज के बाद में जितने भी सदस्य आते हैं सबके अंदर कौन सी सममिति मिलती है? बाइलेटरल।
द्विपार्श्व, यानी एक मुख्य अक्ष से इनके शरीर को दो बराबर भागों में विभाजित किया जा सकता है। इसका मतलब क्या हुआ कि इनमें सममिति कौन सी होगी? बायलेटरल सिमेट्री होगी। ये लक्षण इनके अंदर मिलेगा। अब एक स्तर और कि त्रिजन स्तरीय ट्रिप्लोब्लास्टिक। देखो जिन प्राणियों के परिवर्धन में दो ही स्तर बनते हैं, एक्टोडर्म और एंडोडर्म, इसको बोलते हैं अपन डिप्लोब्लास्टिक, द्विस्तरीय। और जिन प्राणियों के परिवर्धन में एक्टोडर्म, मीजोडर्म और एंडोडर्म, देखो क्या क्या है ये, शुक्राणु और अंडाणु जैसे ही मिलते हैं, निषेचन होता है, निषेचन से जाइगोट बनता है, जाइगोट में जो विभाजन होता है उनको अपन क्या बोलते हैं? क्लीवेज या विदलन। विदलन से आगे कौन सी स्टेज आएगी? ब्लास्टुला। ठोस गेंद के समान बनेगी तो मोरुला, खोखली गेंद के समान बनेगी तो ब्लास्टुला। ब्लास्टुला के बाद में आगे वाली स्टेज कौन सी आती है? गैस्ट्रुला। मैं बना देता हूं एक मिनट के लिए, क्योंकि ये मुख्य बातें हर हमारे लेक्चर के अंदर आपको काम आने वाली है। स्पर्म और ओवम, शुक्राणु और अंडाणु, इनका क्या होता है? मिलन होता है, उसको अपन क्या बोलते हैं? फर्टिलाइजेशन, निषेचन। निषेचन से क्या बना? जाइगोट बना। अब इस जाइगोट में विभाजन होंगे, उन विभाजनों को अपन क्या बोलेंगे? क्लीवेज या विदलन बोलते हैं। जैसे इसमें विभाजन हुआ इस प्रकार से और कोशिकाएं बनी है, क्योंकि एक कोशिकीय संरचना है, आगे चलकर यही बहुकोशिकीय संरचना में कन्वर्ट होगी, तो विभाजन होंगे तो उनको क्लीवेज बोला। अब ये खोखली गेंद के समान बन गई तो उसको बोलेंगे मोरूला। और यदि खोखली गेंद के समान बनी, इस प्रकार से कोशिकाएं बनी, अंदर केविटी गुहा है, इसको बोलेंगे ब्लास्टुला। इसके बाद में आगे वाली स्टेज है वो आएगी गैस्ट्रुला। और इसी गैस्ट्रुला में एक स्तर से कितने स्तर बनते हैं? कुछ प्राणियों में दो स्तर बनेंगे, एक्टोडर्म, बाहर वाले को बोलेंगे एक्टोडर्म या बाह्य स्तर, अंदर वाले को बोलेंगे एंडोडर्म या अंतःस्तर। इसमें दो स्तर बनेंगे परिवर्धन के दौरान, उसको बोलेंगे डिप्लोब्लास्टिक, द्विस्तरीय। और जिसके परिवर्धन में तीन बनेंगी, एक्टोडर्म, मीजोडर्म और एंडोडर्म, ऐसे प्राणी को बोलेंगे हम ट्रिप्लोब्लास्टिक, त्रिजन स्तरीय या त्रिस्तरीय। एक ही बात है, त्रिजन स्तरीय बोलिए, त्रिस्तरीय बोलिए। तो प्लेटीहेलमिन्थीज के सदस्य होते हैं वो त्रिस्तरीय होते हैं। प्लेटीहेलमिन्थीज नहीं, इसके बाद में जितने भी फाइलम आएंगे सारे के सारे क्या होंगे? ट्रिप्लोब्लास्टिक होंगे, यानी इनके परिवर्धन में एक्टोडर्म, मीजोडर्म, एंडोडर्म। ये पहला ही ग्रुप है जहां सबसे पहले तीन बने थे। इससे पहले वाले कैसे थे? डिप्लो थे, द्विस्तरीय थे। लेकिन इनमें सबसे पहले क्या बन गए? तीन। अब एक तरफ है द्विस्तरीय, एक तरफ है तीन स्तरीय। तो आपको पता है कि ज्यादा एडवांस कौन सा है? त्रिस्तरीय। अब त्रिस्तरीय पैटर्न यदि बन गया तो आगे वाले सभी सदस्यों में क्या मिलेगा? त्रिस्तरीय, यानी तीनों स्तर मिलेंगे। अब यहां से प्लेटीहेल्मिन्थीज नहीं, इसके बाद में आने वाले जितने भी फाइलम आएंगे सारे के सारे क्या होते हैं? ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं। तो प्लेटीहेल्मिन्थीज के सदस्य क्या होते हैं? ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं। तो पहली विशेषता कि ट्रिप्लोब्लास्टिक इनकी विशेषता ये होते हैं, द्विपार्श्व इनमें सममिति मिलती है, इनके अंदर रेडियल सिमेट्री और ये सममिति नहीं मिलेगी, क्योंकि रेडियल सिमेट्री तो किसमें पाई जाती है? निडेरिया के सदस्यों में पाई जाती है। बताया ना मैंने कि यहां से ध्यान रखिए, अरे ये सममिति इनमें है या इकाइनोडर्मेटा के वयस्क में, बाकी के जो सदस्य हैं ये इन सब में कैसी मिलेगी? द्विपार्श्व सममिति मिलेगी। एक शब्द और है सिपेलाइजेशन या शिरोभवन, उसका मतलब भी बता देता हूं। शिरोभवन का मतलब होता है सिर का निर्माण। जैसे आपने देखा कि हमारे अंदर खोपड़ी है, इसी जगह पर क्यों बनी? खोपड़ी में क्या संवेदी अंग है कि नहीं? आंखें हैं, कान है, नाक है, विभिन्न प्रकार के संवेदी अंग है। कोई भी जैसे प्राणी है, जब सबसे पहले प्राणी बना तो जैसे चला तो आगे वाले भाग में क्या हुए, सारे संवेदी अंग इकट्ठे हो गए और सिफेलाइजेशन हो गया, मतलब सिर का निर्माण हो गया, उसको बोलते हैं सिफेलाइजेशन या शिरोभवन। तो ये भी प्लेटीहेल्मिन्थीज के सदस्यों की विशेषता है। इसमें जो ऑप्शन है वो कौन सा होगा कि इनके अंदर पुच्छे की विशेषता नहीं है, तो इनमें अरीय सममिति नहीं पाई जाती है। ऑप्शन सी सही होगा इस क्वेश्चन का। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे चपटे कृमियों के वर्ग हैं। क्लास कौन कौन सी है चपटे कृमियों? जैसे किसको बोला जाता है? प्लेटीहेल्मिन्थीज को क्या बोला जाता है? इन्हीं के सदस्यों को क्या बोला जाता है? चपटे कृमि। ठीक है, तो इनके अंदर कौन कौन सी क्लास है? ऑप्शन हो जाएगा आपका इसका डी सही, ट्रेबेलेरिया, ट्रीमेटोडा और सेस्टोडा। नाम में ध्यान में रखिए तीनों, जैसे मैंने बताया कि हर फाइलम की क्लास को ध्यान में रखने की कोशिश करें। क्वेश्चन में सारी कवर करूंगा मैं सारी चीजें ये कि क्लास को भी आपके नाम ध्यान में रहे। तो ऑप्शन डी है, तीनों ध्यान में रखिए, ट्रेबेलेरिया, ट्रीमेटोडा और सेस्टोडा, ये तीनों के तीनों क्लास है प्लेटीहेल्मिन्थीज या चपटे कृमियों की। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है हमारा, चपटे कृमियों में उत्सर्जन होता है। ऑप्शन ए कोइनोसाइट के द्वारा, ऑप्शन बी ज्वाला कोशिका से, ऑप्शन सी पेरेनकाइमा से, ऑप्शन डी मिजेनकाइमा से। इसमें होगा बेटा ज्वाला कोशिका, फ्लेम सेल। देखो यहां पर है प्लेटीहेल्मिन्थीज, इस फाइलम के सदस्यों के अंदर कुछ न कुछ विशिष्ट विशेषताएं। निडेरिया के अंदर या सिलेंट्रेटा के अंदर क्या था? दंश कोशिका किसका काम कर रही थी? पोषण का भी काम कर रही थी और सुरक्षा का काम भी कर रही थी, ठीक है। इसी प्रकार से प्लेटीहेलमिन्थीज के सदस्यों के अंदर, क्योंकि यहां तक हमने कहा था कि इनमें अंग ही मिलते हैं, तंत्र नहीं मिलते हैं, तो हमारी तरह इनमें कोई उत्सर्जन के लिए उत्सर्जन तंत्र नहीं होगा। एक विशिष्ट प्रकार की कोशिकाएं होती हैं जिनको बोला जाता है ज्वाला कोशिकाएं या फ्लेम सेल। ये फ्लेम सेल से क्या करती हैं, इनमें उत्सर्जन का काम करती है। बहुत महत्वपूर्ण लक्षण, बहुत विशिष्ट विशेषता फ्लेम सेल्स इन्हीं के अंदर मिलती है। देखो इससे पहले वाले जो तीनों फाइलम है इनके अंदर उत्सर्जन के लिए कोई विशेष संरचना है ही नहीं। ये सामान्य सतह से विसरण या डिफ्यूजन के थ्रू क्या करते हैं, एक्सक्रेशन करते हैं। इसके बाद में प्लेटिहेलमिन्थीज के सदस्य इनमें क्या पाई जाती है, ज्वाला कोशिका या फ्लेम सेल्स पूरी बॉडी में पाई जाती है। ये बॉडी से जो वेस्ट प्रोडक्ट होता है, नाइट्रोजनस वेस्ट या नाइट्रोजन उत्सर्जी पदार्थ, उसको बाहर निकालने का काम करती है। तो प्लेटीहेलमिन्थीज के सदस्यों की विशेष विशेषता ध्यान में रखिए, ज्वाला कोशिका। आगे वाले ग्रुप की भी बता देता हूँ। एस्केलमिन्थीज कोशिकाओं में एक बड़ी कोशिका मिलती है जो उत्सर्जी तंत्र का निर्माण करती है, जिसको बोलते हैं renette cell. Renette cell, renette कोशिका। एनेलिडा के अंदर क्या मिलते हैं? एनेलिडा के अंदर लिख देता हूं यहां पर मैं, प्लेटीहेलमिन्थीज के अंदर क्या मिली? फ्लेम सेल या ज्वाला कोशिका। इसके बाद में इससे आगे वाला ग्रुप आता है एस्केलमिन्थीज, इनके अंदर क्या मिलती है? रेनेट सेल मिलती है, रेनेट कोशिका मिलती है। ये भी एक विशिष्टता तो ध्यान रखें। इसके बाद में आगे वाला ग्रुप आता है एनेलिडा। एनेलिडा के अंदर क्या मिलते हैं? नेफ्रिडिया मिलते हैं। एनेलिडा के बाद में आता है आर्थ्रोपोडा, जिसका मतलब होता है संधित उपांग। आर्थ्रोपोडा के जो सदस्य होते हैं इनके अंदर क्या मिलती है? इनके अंदर ग्रीन ग्लैंड मिलती है, विशिष्ट संरचना ये भी green gland, coxal gland, Malpighian tubule, Malpighian नलिकाएं, ये इनके अंदर उत्सर्जन के लिए मिलती है। और बाकी की जब अपन आगे वाले फाइलम की स्टडी करेंगे तो इनके बारे में और ध्यान कर लेंगे, लेकिन इस ऑप्शन के अंदर आपका ऑप्शन होगा ज्वाला कोशिका या फ्लेम सेल। तो ये थे हमारे आज की जो हमारी एमसीक्यू की सीरीज थी उसका पहला वीडियो आपके सामने। अच्छी प्रकार से देखिए समझिए। इसी प्रकार से हर फाइलम को, जैसे कि मैंने आपको शुरू में बताया कि विभिन्न जो फाइलम हमारे दिए हैं सेक्शन चार के अंदर, ए बी सी डी के अंदर, हर फाइलम को ध्यान में रखते हम उसके लक्षणों की बात करेंगे और उससे संबंधित बाकी जो भी और क्वेश्चन बन सकते हैं उन सबको लेकर अपन आगे बढ़ते रहेंगे। कंटिन्यू जुड़े रहे, बने रहे, हर वीडियो को देखते रहे।
आपका हर टॉपिक क्लियर साथ में होता चला जाएगा। आज की वीडियो के अंदर इतनी बात करेंगे, उम्मीद करता हूँ जरूर समझ में आया होगा। फिर भी कहीं पर कोई दिक्कत डाउट लगता है तो आप कमेंट बॉक्स के अंदर आप छोड़ सकते हैं। Thank you so much.